दिन बर की बड़ी तमाम खबरों के साथ, बड़ी जानकारी अमेरिका में डोनल्ड ट्रॉम्प पर जानलेवा हमला, आपको बता दे डोनल्ड ट्रॉम्प पर जानलेवा हमला हुआ है, रहली के दोरान डोनल्ड ट्रॉम्प पर चली गोलियां, ट्रॉम्प के कान को छूती व देखे पैंसलवेनिया के बटलर में ये बड़ा हमला हुआ है ट्रॉम्प और यहाँ पर ट्रॉम्प एक रैली को संबोधत कर रहे थे भारी मातरा में लोग यहाँ पर मौजूद ते और जान करिये सामने आरें कि ट्रॉम्प के कान से गोली झूती वी निकली और ट्रॉम्प यहां पर काफी भाली तदात में नज़र आ रही थी और लेकिन अचानक ही ट्रॉम्प पर हमला हो जाता है अलग कि अस्पताल से दिस्चार्ज करतीया गए होने और न्यूजर सी पहुंचे हैं ट्रॉम्प तो देखे ट्रॉम्प पर हमले से पहले आरोपी ने जारी किया था वीडियो आरोपी थॉमस मैठ्यू क्रूस ने वीडियो जारी किया था Thomas Matthew ने ट्रॉम्प से नफरत की बात कही थी मैं Republican और ट्रॉम्प से नफरत करता हूँ ये Thomas Matthew ने बोला था तो देखे ट्रॉम्प पर हमले से पहला आरोपी ने एक वीडियो भी जारी किया था आरोपी Thomas Matthew Crooks ने वीडियो जारी किया था My name is Thomas Matthew Crooks I hate Republicans, I hate Trump and guess what, you got the wrong guy चुनास प्रेचार के अमेरिके के पूर्वराष्ट्रपती डोनाल्ड ट्रॉम्प पर जान लेवा हमला हुआ है आपको बता दे, पैंसिल्वेनिया के बटलर में रैली के दौरान ट्रॉम्प पर गोलिया चलाई गई गोली कान को छूते वे निकल गई अगर दो सेमिमीटर की चूक से रिपब्लिकन कैंजिडेट बाल बाल बच गई आपको जानकारी दे, लेकि संदेग्ड स्नाइपर को मार गिरा है लेकिन दुनिया के सुपर पावर देश में पूर्व राष्ट्रपती पर सरयाम हमले से हरकम मचा हुआ है अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपती टुनाल ट्रॉम पर चानलेवा हमला चुनावी कैंपेंड के दरान पेंसिल्वेडिया की पटलर में चली गोली दो सेंटीमीटर की चूक वरना चा सकती थी ट्रॉम्प की जान शूटर की गोलियों ने पूर्व राष्ट्रपती के कान को कर दिया ज़लने शूटर्स के टार्गिट पर दुना ट्रॉम बाल बाल बचे रिपब्लिकन कैंडिडेट ट्रॉम्प के कान को जूकर निकली गोली ट्रॉम्प की सभा में ताबर्थोग फायरिंग से मचा हरकम्प बटलर में मंच के नीचे छिपकर ट्रॉम्प ने बचाई जान भायरिंग के बाद मचे हरकम्प में भी ट्रॉम्प ने दिखाया हौसला कान से भाका दिखा फलर्ट अटैक के बावजूद टुना ट्रॉम्प का जोश हाई मुठी बांद कर जोश में लगाए नारे अटैक के बाद सिक्रेट सर्विस एजेंट्स एक्टिप भीड से सुरक्षित बाहर ले गए सुरक्षातर भी फाइरिंग के आवाज से लोगों में अफराता फ्री जिपने की कोशिश करते भागते नजराय लोग ट्रॉम्प पर हमला करने वाले को सुरक्षापरों ने किया धेर जहत के उपर छीपा था स्नाइपर हमला वर अमेरिका में शनी बार शाम साड़े छी बजे हुआ आटैक हमले के बाद ट्रॉम्प को सिधे अस्पताल ले जाये गया ट्रॉम्प सुरक्षित है और उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया 28 सेकेंड के इस वीडियो ने पूरी दुनिया को सन कर दिया क्योंकि अमेरिका के चुनावी ती हास में ऐसा शायद पहली बार हुआ जब किसी उमिदवार पर सीधे सीधे गोली चिला दी गई हो दोपहर का वक्त जगा पेंसिलवेनिया अमेरिका राश्टरपती जोग बाइडिन को डिबेक में ताल ठोक कर चुनावती देने के बाद डुनाद ट्रम्प का चुनावी समर चरम पर है इसी चुनावी हलचल में डुनाद ट्रम्प की सभा चल रही थी जहां बड़ी तानाद में ट्रम्प सपोर्टर मौजूद थे अभी डुनाद ट्रम्प अमेरिका के मौज़दा हालाद को लेकर कुछ बोल भी रहे थे कि अचानक गोलिया चलने की आवाज आई आवाज आते ही ट्रम्प ने अपना दाया हाथ अपने कान के पास रखा और वो नीचे गिर गए कुछ सेकेंड में हुए इस घटनकरम के फॉरण बाद सुख्षा कर्मियों ने टुनाद ट्रम्प को गेर लिया सब हमें मौजूद लोग नीचे बैठ गए और चेक पुकार होने लगी फाइरिंग के बाद ट्रम्प के सुख्षा कर्मी यानि सिक्रेट सर्विस के एजेंट एक्टिव हो गए सुख्षा कर्मी और ट्रम्प सपोटर खौरन अलग-अलग डिरेक्शन में भागे जिसने शूटर का पता लगाया जा सके वहीं सुखारदात का एक दूसरा वीडियो ट्रम्प के समर्थकों ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है इसमें बाद ट्रम्प के कान से खौन निकलता दिखाए दे रहा है रिपब्लिकन कैंडिटेट ट्रम्प इस हमले में बाल-बाल बच गए और गोली उनके दाहिने कान को जलनी करते हुए निकल गई अगर गोली दो सिंटीमीटर भी अंदर की तरफ आई होती तो ट्रम्प की जान भी जा सकती थी जैसे ही पहली गोली चली ट्रम्प ने कहा ओह और अपने कान को पकड़ लिया दरसल उसके बाद दो और गोलीों की आवाज सुनी जा सकती है इसके बाद ट्रम्प नीचे जुक गए टोनार ट्रम्प के चेहरे पर भी खोन था लेकिन जब सुरक्षा कर्मी उन्हें ले जाने लगी तो ट्रम्प ने रुक कर अपना मुका हवा में लहराया मानो कहना चाह रहे हो वो ऐसे हमलों से नहीं डरते जोश में ट्रम्प ने नारे भी लगाए मैं युनाइटेड स्टेट से सिक्रेट सर्विस और सभी कानोत प्रवर्तन एजिंसियों को गोली बारी पर उनकी त्वर्त प्रतीकिरिया के लिए धन्यवाद देना चाहता हूँ सबसे अहम बात मैं रैली में मारेगे शक्स के परिवार के प्रती अपनी समवेदना व्यक्त करना चाहता हूँ यकीन नहीं होता है कि हमारे देश में ऐसा किया जा सकता है मेरे मित्र पूर्वराष्टपती डोनाल ट्रम्प पर हुए हमले से बेहत चिंतित हूँ घटना की कड़ी निल्डा करता हूँ राजनीती और लोकदंद्र में हिंसा का कोई अस्थान नहीं है उनके शिक्र स्वस्थ होने की काम ना करता हूँ हमारी समवेदनाय और प्रार्थनाय विर्तकों के परिवार, घायलों और अमेरिकी लोगों के साथ है ट्रम्प पर हमले के बाद से अमेरिका में सुवक्षा को लेकर सवाल उठसने लगे हैं अमेरिकी राष्ट्रपती जो बाइडेन अपने चुनावे दोरे को बीच में छोड़ कर वाशिंटन दी सी लॉट रहे हैं बाइडेन वाइड हाउस में होमलेंड सीक्यूरिटी और लॉग एंफोर्स्मेंट एजेंसी की इमर्जेंसी मिटिंग बुलाई है जिससे मौझदा हालातों से ही निप्टा जा सकी